जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to bharatvarsh classes। कैसे हो बच्चा आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा चार jcert Hindi पाठ्यपुस्तक भाषांजलि में पाठ एक कोयल इस कविता को पढ़ेंगे और इसके संबंधित सारे प्रश्न उत्तर को हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो बच्चों चलिए प्रारंभ करते हैं। कविता का नाम है कोयल। तो यहाँ पे कविता इस प्रकार से है। देखो कोयल काली है पर मीठी है इसकी बोली, इसने ही तो कूक कूक कर आमों में मिश्री घोली। अब यहाँ पे जो इस कविता के कवि हैं वो कोयल को देखकर कहते हैं, देखो कोयल काली है पर मीठी है इसकी बोली, इसने ही तो कूक कूक कर आमों में मिश्री घोली। देखिए बच्चा, जो कवि होते हैं वो अपने कविता के माध्यम से समाज को एक संकेत देना चाहते हैं। वो इस कविता में क्या संकेत दे रहे हैं? वो कहते हैं कोयल से कि देखो कोयल काली है, कि कोयल काली होती है परंतु उसकी बोली यानी उसका जो बोली होता है वो कुहू कुहू इतना मीठा बोलती है कि सभी को पसंद आता है और इसकी बोली से आमों में मिश्री घोली होता है। आमों में मिश्री घोली का अर्थ है कि उसकी बोली एकदम मिश्री के समान होती है, बहुत ही सुखद होती है। तो हमें कभी भी अपने रंग के ऊपर घमंड नहीं करना चाहिए या फिर हमें कभी भी अपने रंग के ऊपर हमें अपने रंग को नहीं कोसना चाहिए कि हम काले हैं, हम गोरे हैं। उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारा रंग कैसा है, हमारी चमड़ी का रंग गोरा है या काला है। हमें अपने बोली को, हमें अपने शब्द को ऐसा रखना चाहिए कि वह सभी को पसंद आए, सभी उसे पसंद करें। ठीक है। अगला पह यहाँ पे स्टैंजा अगला दिया गया है, कोयल कोयल सच बतलाओ क्या संदेशा लाई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो। अब कवि कोयल से बातें करते हैं। वे कहते हैं कि कोयल कोयल सच बतलाओ, कि कोयल कोयल तुम सच बतलाओ क्या संदेशा लाई हो। संदेश होता है जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक हम लोग भेजते हैं। जैसे हम लोग चिट्ठी लिखते थे, ठीक है, आ, पहले, अभी तो हम लोग मोबाइल में व्हाट्सअप कर देते हैं, टेलीग्राम कर देते हैं। तो अपने विचारों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसी माध्यम से पहुंचाना संदेश होता था। तो वही पूछते हैं कि कोयल कोयल सच बतलाओ क्या तुम कोई संदेश लाई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो। अगला यहाँ पे दे रखा है बच्चा, अगला पद्यांश यहाँ पे दे रखा है, क्या गाती हो किसे बुलाती, बतला दो कोयल रानी, प्यासी धरती देख मांगती हो क्या मेघों से पानी। अब कवि उनसे पूछते हैं कि क्या गाती हो किसे बुलाती। कोयल इतना सुंदर कुहू कुहू कर कर करके गाती है कि उससे पूछते हैं कि तुम क्या गा रही हो और किसे बुलाती है। प्यासी धरती देख मांगती हो क्या मेघों से पानी। क्या तुम प्यासी धरती को देखकर बादलों से पानी मांगती हो, ऐसा कवि कोयल से पूछते हैं। फिर आगे यहाँ पे दे रखा है, कोयल यह मिठास क्या तुमने अपनी माँ से पाई है, माँ ने ही क्या तुमको मीठी बोली यह सिखलाई है। पूछते हैं कि कोयल कोयल तुम यह मिठास, मिठास का अर्थ है जो तुम्हारे बोली में एक मिठास है वो तुमने कहाँ से पाया है, इतना सुंदर इतना मीठा बोलना तुमने कहाँ से सीखा है। तो फिर बोलते हैं अपनी माँ से पाई है। क्या तुमने यह बोली यह बोली बोलना अपनी माँ से सीखा है। माँ ने ही क्या तुमको मीठी बोली यह सिखलाई है, क्या तुम तुम्हारी माँ ने ही तुम्हें यह बोली सिखलाई है। अर्थात हमें माँ बहुत कुछ सिखलाती है कि हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, सबसे मीठा बोलना चाहिए, किसी से झगड़ा नहीं करना चाहिए। ये बातें हमारी माँ बचपन से ही हमें बतलाती है, लेकिन यहाँ पे कोयल माँ की बात सुनती है और मीठा मीठा बोलती है, इसीलिए सबको वह पसंद भी आती है। अगला यहाँ पे दिया गया है बच्चा, डाल डाल पर उड़ना गाना जिसने तुम्हें सिखाया है, सबसे मीठे मीठे बोलो यह भी तुम्हें बताया है। इसकी माँ क्या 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 सिखलाती है, डाल डाल पर उड़ना गाना, उसे उड़ना सिखलाती है कि इस डाल से उस डाल पर, इस डाल से उस डाल पर, यह भी तुम्हें सिखाया है। और सबसे मीठा मीठा बोलो, किसी के साथ भी अभद्र व्यवहार नहीं करो, सबसे मीठा मीठा बोलो, ये कवि कहते हैं। अब अगला कहते हैं, बहुत भली हो तुमने माँ की बात सदा ही मानी, इसलिए तो तुम कहलाती हो सब चिड़ियों की रानी। कवि उसे बोल रहे हैं कि तुम बहुत अच्छी हो क्योंकि तुमने अपनी माँ की बात मानी है, इसीलिए तुम सब चिड़ियों की रानी कहलाती हो। तो बच्चों, इस कविता के माध्यम से हमें क्या सीखने को मिला? तो बच्चा, इस कविता के माध्यम से हमें यह सीखने को मिला और कवि इस कविता के माध्यम से यह संदेश देना चाहते हैं कि हमारा रंग भले ही कोई कुछ भी हो, हम काले हों गोरे हों, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें अपनी बोली में मिठास होना, हमारी बोली में मिठास होना चाहिए। हमें किसी के साथ भी अभद्र व्यवहार नहीं करना चाहिए और हमें अपने, हमें धन्यवाद देना चाहिए अपने माता पिता का, क्योंकि हमारे माता पिता ने हमें बचपन से अभी तक बहुत कुछ सिखाया है। और यदि हम उसके, उनके बातों को सदा अनुसरण करेंगे, उनके द्वारा सिखाए गए कामों का अनुसरण करेंगे, तो हम जगत में कहीं भी चल जाएं हमेशा सम्मानित होंगे, हमेशा सम्मान के पात्र होंगे। ठीक है बच्चा, चलिए अब हम करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। बच्चों, इससे पहले प्रश्न उत्तर करवाने से पहले कि आप लोग कमेंट करते हो, जैसे कि कल एक बच्चे ने किया था कि सर आप कक्षा चार हिंदी के पाठ उत्तर को करवाइए। तो बच्चा, मैंने कक्षा चार हिंदी का बहुत सारे पाठ के प्रश्न उत्तर करवाए हैं। आपको प्लेलिस्ट में जाके आप लोग चेक कीजिए, प्लेलिस्ट में आप लोग जाके चेक कीजिएगा तो आपको मिल जाएंगे। वैसे मैं प्रयास करूंगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सारे पार्ट का लिंक लगा दूं, आप लोग वहां से भी देख सकते हो। ठीक है बच्चा, चलिए हम लोग प्रारंभ करते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर को। बच्चों, आप लोग वीडियो को कैसे देख सकते हो? जैसे मैंने आपको बताया कि बच्चा, मैंने कक्षा चार हिंदी पाठ्य पुस्तक में बहुत सारे पाठ के प्रश्न उत्तर को करवाया है। तो आप लोग कैसे देख सकते हो? सबसे पहले आप लोगों को ऐसे bharatvarsh classes को यह जो लिखा हुआ है सब्सक्राइब, यहाँ पे आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यह नोटिफिकेशन बेल आइकन का बटन को ऐसे दबाइएगा, इसमें जो ऑल लिखा हुआ है इसमें क्लिक कीजिएगा। तो ऐसे क्या होगा कि जब भी आपको नई वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन आएगा और आप वहाँ से देख सकते हो। फिर यहाँ पे बच्चा एक ऑप्शन होता है प्लेलिस्ट का, आप लोग इधर करोगे तो यह आ गया वीडियो सारी bharatvarsh classes की। फिर इधर करोगे तो यह है प्लेलिस्ट, इसमें आपको कक्षा चार इंग्लिश jcert की मिल जाएगी, फिर कक्षा चार हिंदी की आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जैसे मैंने यहाँ पे बताया कक्षा चार हिंदी, यहाँ पे आपको ऐसे क्लिक कर लेना है। अब आप लोग यहाँ से देखोगे कि आपको सारी पाठ के प्रश्न उत्तर यहाँ से मिल जाएंगे। जैसे बहुभाषी विद्वान पाठ दो है, पापा जब बच्चे थे पाठ तीन, फिर यहाँ पे है मुझे मॉनिटर बना दो पाठ चार। इसी प्रकार से दादी की साड़ी, सोने के जूते, बादल, स्वतंत्रता की ओर, थप्प रोटी थप्प दाल, कुत्ते की सीख, बिजुका स्माइल पिंकी, और यहाँ पे चूहे ने काटा माउस को। इन सारे पाठ के प्रश्न उत्तर मैंने बहुत ही शानदार तरीके से करवाए हैं, आप लोग यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप लोग कक्षा चार यहाँ पे इंग्लिश भी देख सकते हो कि इंग्लिश में भी बहुत सारे पाठ के प्रश्न उत्तर यहाँ से करवा दिए गए हैं, तो आप लोग यहाँ से भी उसे देख सकते हो। ठीक है, बच्चों आप लोग पेंसिल और कॉपी लेके ज़रूर बैठिएगा, इसके उत्तर को आप लोग नोट कीजिएगा। प्रथम प्रश्न यहाँ दिया गया है, कोयल कूक कूक कर किसे बुलाती होगी? तो इसके उत्तर में आप लोग लिखिएगा, जैसे हमने कविता में क्या पढ़ा था, क्या गाती हो किसे बुलाती, बतला दो कोयल रानी, प्यासी धरती देख मांगती हो क्या मेघों से पानी। तो कोयल किसे बोलती है? मेघों को बुलाती होगी। यहाँ लिखेंगे कोयल कूह कूह कर मेघों को बुलाती होगी, क्योंकि कवि ने कहा है प्यासी धरती देख मांगती हो क्या मेघों से पानी। तो यहाँ पे हम लोग यह उत्तर लिखेंगे। खा प्रश्न है, कोयल के अलावा किन किन पंछियों की बोली आपको अच्छी लगती है और क्यों? जैसे कोयल की बोली सभी को प्रिय होती है कि वह इतना सुंदर मीठा मीठा बोलती है, सभी को पसंद आता है। कई सारे पंछी और भी हैं जिनकी बोली आपको पसंद आती होगी, जैसे आप लोग कबूतर की गुटरगू हों, चाहे वो तो, तो तोता का मीठू मिठू बोलना हो, या फिर वह मोर का वह मोर का बोली हो, पसंद आते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे, मुझे तोता, कबूतर, गोरैये गोरैया की बोली अच्छी लगती है क्योंकि वह मधुर सुर में गाते हैं। ये आपको लिखना है। तोता मिट्ठू मिट्ठू करके बोलता है, कबूतर गुटरगू गुटरगू करता है, और जो गोरैया छी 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 करती है। तो अब सुबह में आप लोग इसकी बोली को सुनो, आपको इतना सुखद महसूस होगा, कितना आनंद आएगा, आपको लगेगा कि जैसे अपने बहुत अच्छा लग रहा है, ये आपको महसूस होगा। ठीक है, अब हम लोग करते हैं प्रश्न संख्या गा को। गा प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, सबसे मीठे मीठे बोलो यह भी तुम्हें बताया है। अब मीठा मीठा बोलने से, मीठा मीठा बोलने के क्या फ़ायदा हो सकते हैं? इसके उत्तर में हम लोग लिखेंगे, मीठा मीठा बोलने से हम सबसे दोस्ती कर सकते हैं। ठीक है, हम सभी को अपना दोस्त बना सकते हैं। यदि हम सभी से मीठा मीठा बोलें, किसी के साथ अभद्र व्यवहार ना करें, तो हम सबसे दोस्ती कर सकते हैं। ये हम लिख लेंगे। घा प्रश्न है, बहुत भली हो तुमने माँ की बात सदा ही मानी, आप किन किन लोगों की बात मानते हैं? यहाँ पे लिखेंगे हम लोग, आपको बताना है कि आप किन किन लोगों की बात मानते हो। तो यहाँ पे आप लोग लिखिएगा, मैं मम्मी की, पापा की, भैया की और शिक्षक की बातें मानती हूँ या फिर मानता हूँ। ये आपको लिख लेना है। आप लोग इसमें और भी जोड़ सकते हो, जैसे दादा की, दादी के, दीदी का, चाचा जी की, चाची की, ये सब भी आप लोग जोड़ सकते हो।
अब हम लोग करते हैं अंगा प्रश्न। अंगा प्रश्न यहाँ दे रखा है, माँ ने ही क्या तुमको मीठी बोली या सिखलाई है? जैसे कोयल की माँ ने कोयल को डाल डाल पर उड़ना, गाना और मीठा मीठा बोलना सिखलाया है। तो आपसे प्रश्न है, आपको माँ क्या क्या सिखलाती है, बताइए। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बच्चा, मेरी माँ मुझे पढ़ना, बड़ों का आदर करना, बड़ों का सम्मान करना सिखलाती है। क्या सिखलाती है? बड़ों का आदर करना, जैसे कोई बड़े आए तो उन्हें पैर छूकर प्रणाम करना, बड़ों को हमेशा आप कहकर पुकारना, ठीक है, उनसे ऊंचा आवाज़ में बातें नहीं करना, ये सभी आपको आपकी माँ ज़रूर सिखाई होगी और यही हम लोग प्रश्न के उत्तर में लिखेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए हम लोग करते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न दिया गया है, कविता से आगे, साल के किन किन महीनों में ज़्यादा फूल खिलते हैं? इसमें लिखेंगे वसंत के महीने में ज़्यादा फूल खिलते हैं। जो वसंत का महीना होता है बच्चों, उसमें ज़्यादा फूल खिलते हैं। चारों तरफ एक ऐसा वातावरण हो जाता है कि मानो धरती दुल्हन की तरह सज गई हो। हर एक डाल में फूल होता है और वह बहुत ही सुंदर दृश्य होता है। खा प्रश्न है, आज के समय में संदेश भेजने जाने के माध्यम कौन से हैं? तो आज के आप लोग ऐसे सोचिए कि आज आप लोग आज के समय में अपने विचारों को, अपनी बातों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे पहुंचाते हो? एक तो है कि आप फ़ोन से पहुंचा दीजिए कि आप आपका नानी का जैसे दूसरे जगह है और आप दूसरी जगह रहते हो, तो आपको कोई बात अपनी नानी से को बतलानी है, नानी को बतलानी है, तो आप कैसे बतलाओगे? एक तो है कि आप फ़ोन से बत, बात कर लीजिए, आपके संदेश पहुँच गए। दूसरा है कि आप उन्हें व्हाट्सअप कर दीजिए, आपके संदेश पहुँच जाएंगे। ठीक है, तो संदेश पहुंचाने के आज के जो माध्यम हैं वो बहुत ही आधुनिक हो गई हैं। पहले समय में क्या होता था कि हमें चिट्ठी लिखना पड़ता था और फिर चिट्ठी से भी हम लोग पहले की बात करें तो पहले कबूतर चिट्ठी पहुंचाता था। ठीक है, आप लोग सुने भी होंगे दादा दादी से, पहले कबूतर चिट्ठी पहुंचाता था। लेकिन आज के समय में संदेश भेजे जाने के बहुत सारे माध्यम हो गए हैं। जैसे रेडियो भी संदेश भेजने का माध्यम है, वह जन समुदाय तक अपने संदेशों को पहुंचाता है। तो इसमें लिखेंगे बच्चा, समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट। ठीक है, समाचार पत्र के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से, टेलीविज़न के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से। अब आप लोग पूछोगे सर टेलीविज़न के माध्यम से कैसे होगा? तो बच्चा जैसे मैं आपसे बात करूं कि जैसे कुछ चीज़ का अनाउंस होता है तो हम लोग कहाँ पे देखते हैं उस समाचार को? टीवी पर देखते हैं। तो वह एक संदेश ही है जो जन समुदाय तक पहुंच रही है। तो वह माध्यम कौन सा है? टेलीविज़न है।
गा प्रश्न है, आपको किन लोगों के बात करने का तरीका अच्छा लगता है? तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चा, जो मधुर बोलते हैं मुझे उन लोगों का बात करने का तरीका अच्छा लगता है। ठीक है, जो मधुर बोलें, कभी भी किसी की किसी के साथ अभद्र ना बोलें, तो उनसे बात करना अच्छा लगता है और उनके बात करने का तरीका भी अच्छा लगता है। ये आपको लिख लेना है। अब हम लोग करते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न दिया गया है, आपकी पसंद से कौन, अपनी पसंद से इनके नाम लिखिए। सुंदर चिड़िया, तो सुंदर चिड़िया आपकी पसंद है, आप लोग यहाँ पे लिखिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया मोर, सुंदर चिड़िया मोर। स्वादिष्ट फल, स्वादिष्ट फल आम। विशाल वृक्ष शीशम। मज़ेदार सब्जी आलू बैंगन। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग आलू बैंगन ही लिखो, आपकी मज़ेदार सब्जी कुछ अलग भी हो सकती है, आलू पटल, लौकी की सब्जी, कोई भी आपकी सब्जी होगी फेवरेट, वही लिख दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है, सुगंधित फूल। सुगंधित यानी जिसमें बहुत ही ज़्यादा सुगंध हो, गुलाब। ठीक है, ये आपको लिख लेना है। अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है, कविता के आधार पर मिलान कीजिए। प्यासी, प्यासी को किसमें मिलाएंगे? धरती में। और मिश्री, मिश्री को किसमें मिलाएंगे? मिश्री को मिलाएंगे घोली में। मेघ पानी में और मीठी बोली में। प्यासी धरती, मिश्री घोली, मेघ पानी और मीठी बोली। अगला प्रश्न है, देखिए, सोचिए और लिखिए। जैसे यहाँ पे है प्यासी धरती, तो मीठी क्या होगी? मीठी बोली। और यहाँ पे कोयल, तो काली कोयल। लंबा, लंबा डंडा, ठीक है, टूटा बर्तन। ऐसे आप लोगों को कुछ शब्द लिख लेने हैं जो इन शब्दों का मेल से हो। जैसे प्यासा कौवा, ठीक है, देखिए कौवा जो है वो किस जाति को बता रहा है? आ, पुल्लिंग जाति को बता रहा है, पुरुष, पुरुष जाति को बता रहा है, ठीक है। और यहाँ पे इधर वाले शब्द जो दे रखे हैं विशेषता, वो भी इस शब्द के अनुसार है। जैसे यहाँ पे प्यासी, तो धरती स्त्रीलिंग रूप था तो इसी के आधार पर यह प्यासी हो गया, या पुल्लिंग था तो इसके आधार पर यह प्यासा हो गया। मीठा, मीठा जल। कंबल, तो कंबल यहाँ पे क्या होगा? काला या काली, काला होगा। आपको इसी में से भी लिखना है। जैसे यहाँ पे शुरू में प्यासी है तो यहाँ प्यासा, मीठी है तो मीठा, काली है तो काला, लंबा है तो लंबी, टूटा है तो यहाँ टूटा है तो यहाँ भी टूटा लिख दीजिएगा या फिर टूटी।
क्योंकि यहाँ पे टूटा है तो इसका स्त्रीलिंग रूप होगा टूटा का टूटी। लंबी, तो लंबी यहाँ पे रस्सी लिख दीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा टूटी, टूटा का टूटी डाल। प्यासी बच्ची, यहाँ लिखेंगे मीठी चाशनी। काली काली गाय। सड़क है तो यहाँ पे हमें क्या भरना है, लंबी, लंबी सड़क। टूटा घड़ा। इस प्रकार से हमें इन शब्दों को यहाँ पे भर लेना है। आशा करता हूँ कि आप सभी इन शब्दों को भर लिए होंगे। प्यारे बच्चों, मैंने इस कक्षा चार हिंदी पाठ्यपुस्तक में पाठ दो और जो भी पाठ, पाठ तीन, चार, पाँच जितने भी पाठ हैं, मैंने अधिकतर पाठ को पढ़ाया है और उसके प्रश्न।